जय गौ माता की, जय भारत माता की। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि मां जगदम्बा की कृपा से आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज का हमारा विषय रहने वाला है दोस्तों मिथुन राशि को लेके जनवरी 2023 का महीना आपके लिए क्या कुछ लेके आया है, क्या समस्याओं को कम करने वाला है या समस्याओं को बढ़ाने वाला है, स्वास्थ्य कैसा रहने वाला है, वैवाहिक जीवन कैसे रहने वाला है, विद्यार्थियों के लिए जीवन कैसा है, विदेश जाने वालों के लिए महीना कैसा है, इन सभी विषय पर आज की हमारी चर्चा रहने वाली है। विषय पर आगे बढ़ने से पहले मैं अंशुमन शर्मा आप सबका आपके चैनल ज्योतिष साधना केंद्र यूट्यूब पर स्वागत करता हूं। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि और भी अच्छी जानकारियां सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। आज की जानकारी वीडियो के अंत तक आपको बने रहना होगा ताकि आपको संपूर्ण रूप से जानकारी समझ में आ पाए। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। स्वास्थ्य मिथुन राशि का देखा जाए तो बहुत ज्यादा अच्छा रहने वाला है। हल्की फुल्की मौसमी परेशानियां वो अलग हैं, पर कोई गंभीर कोई बड़ी परेशानी आने की कोई संभावना नहीं है, क्योंकि परेशानियां जाने का अभी आपका समय प्रारंभ हो सका प्रारंभ हो चुका है। पुरुषार्थ में वृद्धि है, मेहनत का फल आपको बड़ा उत्तम मिलने वाला है, पैसा आपका दुगना होने वाला है। विदेश के काम से यदि आपका कोई काम जुड़ा हुआ है, विदेश जाने वाले हैं, विदेश भेजने वाले हैं, तो इन सभी कामों में वृद्धि होने वाली है और ये काम दिन दोगुनी रात चौगुनी करने वाले हैं। विदेश का कार्य आपका जल्द ही पूरा होगा और आप विदेश जा पाएंगे। विद्यार्थियों के लिए बड़ा सुनहरा अवसर है विदेश जाने के लिए। लंबी यात्राओं का आपके जीवन में सुंदर योग बनता है और आप लंबी यात्रा करेंगे भी। जनवरी का महीना आपके लिए अत्यधिक मात्रा में शुभ की स्थिति में देखा जाता है। विद्यार्थियों को थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। पंचम भाव में केतु विराजमान है, लापरवाही आपको कहीं ना कहीं बहुत पीछे लेके जा सकती है और आपकी सजगता, आपकी मेहनत और आपका जुनून आपको बहुत आगे लेके जा सकता है, क्योंकि केता, केतु ग्रह जो है पंचम भाव में थोड़ी सी परीक्षा लेता है। तो उधर बृहस्पति जी आपके दसवें भाव में मौजूद हैं, तो परीक्षाओं की घड़ी तो आपके लिए है, परंतु मेहनत के साथ आप परीक्षा से तर जाएंगे। तो देखा जाए तो विद्यार्थियों के लिए जीवन ये महीना जनवरी का जो शुरुआत है बहुत अच्छी जाने वाली है और ज्यादा बेटर होगी आपकी 17 जनवरी के बाद, क्योंकि आप लोग ढैया से आपको मुक्ति मिलेगी। जो आपके पीछे रुके हुए कार्य थे वो सभी पूरे हो जाएंगे। जो ढाई वर्ष तक आपने मानसिक परेशानियां झेली हैं, शारीरिक परेशानियां झेली हैं, व्यापार के मार्ग में आपने बहुत परेशानियां उठाई हैं, काम धंधा बिल्कुल बैठ चुका था, जॉब छूट चुकी थी, तो दोस्तों उन सब के लिए जनवरी का महीना बहुत ज्यादा सुनहरा रहने वाला है, क्योंकि शनि देव जी महाराज आपको ढैया से मुक्त करने वाले हैं। जितनी आपने परीक्षाएं दी थी उससे ज्यादा आपको फल देने वाले हैं। बस थोड़ा सा इंतजार है, उसके बाद सब स्थितियां ठीक होने वाली हैं। इसके बाद दोस्तों पति पत्नी की अगर रिश्ते की बात की जाए तो थोड़ा सा जो है तालमेल बिगड़ सकता है, परंतु बिगड़ने के बाद सुधरने की भी पूरी पूरी संभावनाएँ हैं, क्योंकि सूर्य के साथ सप्तम भाव में बुध मौजूद है। सप्तम भाव में जो सूर्य होता है थोड़ा सा पति पत्नी के बीच में मन मुटाव पैदा करता है, परंतु बुध की जो स्थिति है और जो गुरु की दसवें भाव में स्थिति है, कहीं ना कहीं रूठे हुए को भी आपके नजदीक लेके आएगी। पर इसका अर्थ ये नहीं है कि शब्द आप शब्दों की मर्यादा भूल जाएँ, तो शब्दों की मर्यादा का आपको ध्यान रखना होगा ताकि छोटा सा मनमुटाव बने और फिर वो अच्छे में बदल जाए, क्योंकि छोटी गलतियाँ होती हैं उन पर पर्दा डाला जा सकता है, परंतु बड़ी गलतियों पर कभी भी पर्दा नहीं डाला जा सकता है। तो देखा जाए इस लिहाज से पति पत्नी के लिए रिश्ता बहुत अहम, बहुत अच्छा रहने वाला है। इसके अलावा दोस्तों संतान पक्ष को अगर देखा जाए तो पंचम भाव में केतु है, तो हल्की फुल्की जो परेशानियाँ परेशान कर सकती हैं, परंतु संतान का आपको ध्यान रखना होगा। मौसमी बीमारियों से आपको बचाना होगा जो मौसम के अकॉर्डिंग आती है हमारे जीवन में। और दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं पारिवारिक स्थितियों की। पारिवारिक स्थितियों को अगर देखा जाए तो थोड़ा सा उलझन की स्थितियों को पैदा करने वाला है, परंतु आपके लिए अच्छा यही रहेगा कि आप समस्याओं में ज्यादा गहराई से न घुसें, क्योंकि ज्यादा गहराई में घुसना आपका कहीं ना कहीं आपकी उलझनों को, आपकी परेशानियों को बहुत ज्यादा बढ़ा देगा। तो इसलिए दोस्तों समय का इंतजार करिए, क्योंकि 17 जनवरी आपके लिए बड़ी अहम होने वाली है। 17 जनवरी से पहले कुछ उल्ट पुलट जरूर है, लेकिन उसके बाद सब कुछ उल्टा होने वाला है। आपकी शुरुआत जनवरी के 17 तारीख से जो आगे की तरफ आप बढ़ने वाले हैं, दसवें भाव में गुरुदेव का विराजमान होना, एकादश भाव में राहु का विराजमान होना, अचानक धन की प्राप्ति का करवाना, विदेश यात्राओं का करवाना, तो ये सभी स्थितियाँ आपके लिए बहुत ज्यादा अच्छी होने वाली हैं, क्योंकि आप ढैया से मुक्त होने वाले हैं। तो दोस्तों ये जो आपकी जन्म राशि पर, नाम पर और चंद्र राशि पर ये फल आधारित है, आप इस फल को अपने जीवन से मिलान कर सकते हैं और मां भगवती की कृपा से ये मिलान जो है आप लोगों के स्वभाव से और आपके जीवन में होने वाली गतिविधियों से जरूर मिलेगा। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे रहेंगे, आगे भी आप पर भगवान विष्णु की मां भगवती कृपा रहेगी। तो दोस्तों आज के लिए हमारा विषय इतना ही था। अब करते हैं उपाय पर चर्चा। आप विष्णु भगवान की आराधना कर सकते हैं। मानसिक परेशानियां वैसे तो तकरीबन आपकी सभी समस्याओं का समाधान होने जा रहा है, तो फिर भी आप विष्णु भगवान की आराधना करें, आपके लिए फलों में उत्तम प्राप्ति होगी। दूसरा उपाय दोस्तों, शनिवार के दिन आप काले उड़द का यदि आप खिचड़ी बनाकर सुंदर सी तेल के छोंक लगाकर जीरे से नमक की खिचड़ी बनाकर आप गरीबों में, जरूरतमंदों में उसका निवारण करते हैं, उसको बांटते हैं, तो ये कहीं ना कहीं आपके लिए फल बहुत अच्छा होने वाला है और आपके जीवन की सभी समस्याओं को हरने वाला है। परंतु आप उस भोजन को बनाएं उसी तरीके से जो आपके स्वाद के योग्य हो, जैसा आप खुद खाते हैं वैसा ही स्वाद आपके उस पकवान में आना चाहिए जो कि आप गरीबों को वितरण करने वाले हैं। सर्वप्रथम शनि देव जी को भोग लगाइएगा, उसके बाद ये सामग्री सभी को जो जरूरतमंद वहां पर बैठे होते मंदिर के बाहर उनको अर्पण कर दीजिएगा। तो दोस्तों, इन उपायों से आप जिनका थोड़ा बहुत शनि अगर अच्छा नहीं है तो वो भी अपने शनि देव को अच्छा कर सकते हैं और अच्छे फल की प्राप्ति कर सकते हैं। आज का हमारा विषय यहीं पर विराम लेता है। फिर किसी नए विषय को लेकर आप लोगों के समक्ष आने का हमारा प्रयास रहेगा। तो दोस्तों, आगे बढ़िए और नैतिकता का पालन करते हुए ईश्वर की शरण में रहकर सबका भला सोचते हुए भला करिए भी, क्योंकि सर्दी का मौसम है, जरूरतमंदों की, जीवों की, इंसानों की जो भी मिले इस ठिठुरती ठंड में यदि कोई परेशान मिले तो दोस्तों उसकी मदद जरूर करिएगा, क्योंकि ग्रह भी ऐसे इंसान पर फिर अपनी दशा, अपने प्रभाव को बदलने पर विवश हो जाते हैं। जो दूसरों के हित में कार्य करता है, दूसरों की मदद करता है, दूसरे के दुख को अपना दुख समझता है, तो उसके जीवन में ग्रहों का नकारात्मक प्रभाव ज्यादा समय तक नहीं ठहर पाता है। आज के लिए इतना ही। जय गौ माता की, जय भारत माता की।